Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। प्राइम टीवी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव के लेकर सरगर्मियां शुरू हो चुकी हैं और सभी दल तैयारियों में लगे हुए हैं और साथ ही तैयारियों में लगे हैं वो प्रत्याशी भी और वो वर्तमान पदों पर रहने वाले नेता भी, जो इस समय अपने कार्यकाल को पूरा करते नजर आ रहे हैं। कार्यकाल जनवरी में पूरा होना है, आठ जनवरी तक, उसके पहले हो सकता है चुनाव भी हो जाए। बहुत जल्दी इस चुनाव के लिए घोषणा भी हो जाएगी। पर कहीं ना कहीं इस चुनाव को इतना महत्वपूर्ण माना जाता है क्योंकि ये चुनाव अगर देखा जाए तो कॉलोनी का चुनाव, नगर पंचायत का चुनाव और नगर का चुनाव, इसलिए इस कार्यक्रम का नाम भी हमने Nagar Sangram रखा है। और Nagar Sangram कार्यक्रम के माध्यम से हर बार हम आपको एक नए नेता से मुलाकात कराएंगे और बताएंगे कि किस रणनीति के साथ वो इस चुनाव को लड़ने वाले हैं, किस रणनीति के साथ उनका पिछला कार्यकाल उन्होंने पूरा किया है और किस रणनीति के साथ जनता के बीच जाएंगे, एजेंडा क्या रहेगा पार्टी का और उनका स्वयं का। तो इस Nagar Sangram कार्यक्रम में आज हम आपकी मुलाकात कराने वाले हैं छिबरामऊ नगर पालिका परिषद के अध्यक्ष राजीव दुबे से। तो जानते हैं राजीव दुबे के बारे में और अब उनसे मुलाकात भी करेंगे। तो यहाँ पर अब हम मुलाकात करने जा रहे हैं राजीव दुबे से। राजीव दुबे जी, आपका हमारे कार्यक्रम Nagar Sangram में बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले तो चूंकि महत्वपूर्ण नगर पालिका है छिबरामऊ और आपने तमाम ऐतिहासिक काम किए हैं, अगर आप थोड़ा सा परिचय बताएं कि किस तरह आपकी राजनीतिक जो पारी शुरू हुई, किस तरह इस महत्वपूर्ण पद को आपने आसीन हुए और क्या-क्या चुनौती इस पद के द्वारा समय आपके सामने आई।
पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
जी।
जो आपने सवाल पूछा है कि राजनीतिक पारी कहाँ से शुरुआत हुई, तो राजनीतिक पारी तो हमारी शुरुआत हम ये मान लें कि जो अभी अभी पिछले चुनाव से पहले एक और चुनाव हुआ था 2017 का, सॉरी 2012 का जिसमें कि हमारी ये नगर छिबरामऊ Nagar Palika की सीट महिला से के रूप में आरक्षित थी तो उसमें हमारी पत्नी इसमें आई थी।
जी। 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 जी।
लेकिन उससे पहले अगर हमारा राजनीतिक देखा जाए तो वैसे कुछ नहीं रहा।
जी।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी से हम अपने पिताजी के जमाने से और मतलब विरासत में हमें एक तरीके से ये जुड़ाव मिला है।
जी। जी।
और हमारे पिताजी जो थे वो भारतीय जनता पार्टी के बहुत ही अच्छे चिंतक थे, बहुत ही अच्छे समर्थक थे।
जी।
वो बात दूसरी, कभी उन्होंने चुनाव नहीं लड़ा। त्रिपाठी जी हमारे चाचा जी थे, वो हमारे प्रेरणा स्रोत हैं, श्री राम प्रकाश त्रिपाठी जी, जो कि पूर्व सांसद भी रहे थे और सहकारिता मंत्री जी भी रहे थे।
जी। जी।
आज उनकी बेटी हमारे नगर छिबरामऊ को प्रतिनिधित्व करती हैं, मतलब छिबरामऊ विधानसभा का प्रतिनिधित्व करती हैं श्रीमती अर्चना पांडे जी।
जी।
वो भी कहीं ना कहीं हमारे लिए एक प्रेरणा स्रोत है, हमारी बड़ी बहन है।
जी।
और उनका आशीर्वाद हमारे ऊपर हमेशा रहा है।
जी। राजीव जी, आपने बताया कि जी बोलिए बोलिए बोलिए।
हाँ, वो बात दूसरी है कि राजनीति में थोड़ा सा राजनीति की तरफ इच्छा है मेरी और या रुचि छात्र जीवन में भी थी।
जी।
मैंने सन अस्सी इक्यासी में विक्रमाजीत सिंह सनातन धर्म विद्यालय है कानपुर में, जिसको बीएसएसडी कॉलेज के नाम से जानते हैं ज्यादातर लोग।
जी।
उसमें छात्र संघ का चुनाव लड़ा था और महामंत्री पद पर मैं विजयी भी रहा था।
जी।
उसके बाद में उस समय एक वहां पे एक वो थी परंपरा थी कि जो स्कूलों कॉलेजों के जीते हुए लोग होते थे वो विश्वविद्यालय से भी चुने जाते थे। उसमें कानपुर विश्वविद्यालय का भी महामंत्री मैं अस्सी इक्यासी में रह चुका हूँ।
जी।
लेकिन उसके बाद एक थोड़ा सा गैप रहा और राजनीतिक जरा विशेष नहीं रहा, उसका कारण भी था मैं अपने पिताजी का अकेला था, अकेला बेटा था, उनका एक व्यापार फैला हुआ था, उसमें मैं काम देखा करता था।
जी। राजीव जी, मेरा सवाल रहेगा, पिछली बार जब आप चुनाव में गए थे तो जाहिर तौर पर बीजेपी से आपका टिकट था, तो पार्टी का एजेंडा तो साथ में रहा होगा, खुद का क्या एजेंडा बनाए थे जिससे जनता ने आपको चुना था?
देखिए, पार्टी का एजेंडा जो था इस चुनाव से पहले वो था आ, सबका साथ सबका विकास।
जी। जी। जी।
लेकिन एक हमारे साथ में एक और प्लस हुआ।
जी।
एक और प्लस हुआ, वो ये रहा कि इस हमारे पिछले चुनाव से ही पार्टी की तरफ से भी थोड़ा सा परिवर्तन हुआ, थोड़ा सा एक एक कड़ी और आगे बढ़े, सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास।
जी।
तो कहीं न कहीं वो हमारे लिए बहुत बड़ा अ अ, मददगार साबित हुआ।
जी। जी।
और अ, जो ये पार्टी की नीतियाँ थीं, भारतीय जनता पार्टी की जो विशेषकर हमेशा रहती है, हर शख्स को, हर समाज को, हर अ, हर जाति को, हर समाज को, हर संप्रदाय को साथ लेकर के चलती है।
जी। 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 जी।
तो वो कहीं न कहीं बहुत बड़ा हमारी अ, हमारे लिए भी एक सहायक रहा और हमारी राजनीति में भी आगे बढ़ने में हमें सहयोग किया है।
जी। तब भी आपकी कुछ नीति होगी, कुछ एजेंडा आपने बनाया होगा वहाँ की जनता को देखते हुए, वहाँ की समस्याओं को देखते हुए, कुछ ऐसी कोई बात आपने लेकर गए होंगे जनता के बीच में।
देखिए कह देखिए कहने के लिए तो वो ठीक है, सब लोग अपने इसके हिसाब से अपना-अपना कुछ ना कुछ बनाते हैं।
जी। जी।
लेकिन ये जो नगर पालिका स्तर का जो बड़ी नगर निगम के चुनाव हो, उनकी बात अलग है, लेकिन नगर पालिका के चुनाव छोटा चुनाव होता है। इसमें हर शख्स के दिल में उतर जाने का आपका पहला फंडा रहता है। जो शख्स
जी।
अ, लोगों के मन में नहीं उतर पाया, दिल में नहीं उतर पाया, वो चुनाव नहीं जीतता।
जी।
एक बार धोखा दे सकते हैं, लोगों को आप भुलावा दे सकते हैं और जीत करके आ सकते हैं।
बिल्कुल सही बात। बार बार नहीं। जी।
लेकिन और उनके साथ में बैठना और अपनी पार्टी को, अपनी बात को समझा पाना, ये कहीं न कहीं कारण रहता है।
जी। जी। राजीव जी, सत्रह में बड़ी ज़िम्मेदारी मिली, चुनौतियाँ क्या सामने आई और क्या एजेंडा बना के आपने काम किया कि जनता लगातार आपको पसंद कर रही है?
जी। हाँ।
तमाम कुछ बातें हमारे सामने भी है तो उस चर्चा बाद में करेंगे, पर बताइए कि चुनौतियाँ सामने क्या आई और चुनौती निर्वाह कैसे किया कि पाँच साल का कार्यकाल पूरा होने वाला है और इस कार्यकाल में ऐसे कौन-कौन से काम आपने किए जो कि वहां आपकी जनता चाह रही थी छिबरामऊ की?
देखिए, सबसे बड़ी जो हमारे सामने जो चुनौती आई थी वो ये थी कि हमारी नगर पालिका में मात्र 4 सभासद भारतीय जनता पार्टी से जीत कर आए थे।
जी। बहुत बड़ा संकट, बहुत चुनौती है।
25 25 सभासदों के बीच में
जी, बहुत बड़ी चुनौती है। जी।
हाँ, 25 सभासदों के बीच में खाली 4 का स जीत करके आना और उनके बाद में सदन को चलाना।
जी जी।
और एक चीज़ तो आपको जैसा कि मालूम है कि इस क्षेत्र के बारे में, कन्नौज ज़िले के बारे में ये कहा जाता है कि एक दूसरी पार्टी है जिसका हम नाम नहीं लेना चाहते, उसका गढ़ माना जाता है।
जी। जी बिल्कुल जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल गढ़ है बिल्कुल जी।
गढ़ माना जाता था।
जी।
आज की बात दूसरी है कि ए समय परिवर्तन हो गया है।
जी। जी बिल्कुल।
आज हमारा सांसद है, हमारे विधायक हैं, सभी विधायक हैं, हैं?
हाँ जी बिल्कुल जी।
और अ, वो सब है, लेक अ, बहुत बड़ा अंतर है।
जी। जी।
लेकिन उस समय उस समय तो पल-पल पे हर जगह पे चूँकि पुरानी सत्ता रही थी, लगातार उनका शासन रहा था, उनके होल्ड रहता था, तो उनके हिसाब से हमें किस तरीके से सदन चलाना था।
जी। जी बिल्कुल। जी। जी।
ख़ैर, उसके बावजूद ईश्वर की भी कृपा रही, बड़े-बुजुर्गों का आशीर्वाद रहा, पार्टी का बहुत कुछ हमारे ऊपर अ, सहयोग रहा, पार्टी ने जितनी मदद हमारी की है अ, यही सबसे बड़ी बात है कि पार्टी ने हमारे ऊपर विश्वास जताया था, उस पे हम खरे उतरे हैं।
जी। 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 जी विश्वास रहा। जी।
आपको जनता का नेता बोला जाता है, जनता जोड़े नेता है और जनता की समस्या के लिए हमेशा खड़ा रहते हैं। एक वाक्य मेरे जहन में है कि एक लड़का था बारिश, जो कि मार्च 2020 का मामला है, एक गड्ढे में गिर गया था और आपने अपने साथी के साथ मिलकर उसको भी गड्ढे में उतारा था और आपने स्वयं इस गड्ढे में उतार कर उस लड़के की जान बचाई थी।
हम्म, हाँ। हाँ।
आठ साल का बच्चा था वो। उस किस्से के बारे में क्या कहेंगे?
देखिए ऐसा है, देखिए ये यहाँ पे आप, आप इसको देख रहे हैं, ये राजनीति से दूर कर लें हम आप।
जी। जी बिल्कुल बिल्कुल।
अचानक एक जगह पे हम मोड़ करके हमारा आना हुआ, हमारी गाड़ी का आना हुआ, ऊपर वाले का कुछ ऐसे समझ लिए, ऊपर वाले का खेल था, ऊपर वाला चाहता था कि अचानक हमारा इस दर से घूमना हुआ, उधर से दूसरे मोड़ से उस बच्चे का साइकिल से घूमना हुआ और वो स्लिप होने के बाद हमारी आंखों के सामने एकदम सीधा गड्ढे में चला गया, उस नाले में चला गया।
जी। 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 जी।
वो नाला खुला हुआ था और कुछ लोगों ने पटिया कुछ बगल में थी, उसको तोड़ ताड़ डाला था, वो टूटी हुई थी, उसी में सीधा चला गया।
जी। जी।
अगर ईश्वर ना चाहते ही, ईश्वर की अगर वो नहीं होता, सहयोग हमारे हाथ से ना बचना होता तो मैं देख ही नहीं पाता।
जी।
आप आश्चर्य करेंगे, हमारी गाड़ी में जो लोग बैठे हुए भी थे पीछे एकदम मैंने कहा गाड़ी रोको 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 रोको, हम जहां तक कि हमारे ड्राइवर ने भी नहीं देख पाया था कि वो लड़का उसमें गिर गया।
जी जी। जी। जी।
तो एकदम तो मैंने एकदम कूद करके बोले क्या बात क्या होगी दादा, वो एकदम घबरा गए।
जी। केवल हाथ दिख रहा था लड़के का।
तो मैंने कहा तुमने, हाँ सिर्फ बाई चांस मुझे दिखाई दिया। मैंने तुरंत दौड़ कर कहा मैंने इसमें बच्चा गिर गया है।
हाँ जी। जी।
बोले कहाँ दादा दिख नहीं रहा, चूंकि इतनी गहरा नाला था।
जी। जी।
तो हमने कहा इसमें गया है, आप इसको देखो थोड़ा सा कोई चीज डालो, हाथ डालो।
जी।
तो पीछे लेट करके भी हाथ डाला और बाई चांस कुछ ईश्वर को वो था कि एकदम झटके में जैसे वो बाहर आया और उसका सिर्फ हाथ दिखाई दिया, उसको हम लोगों ने पकड़ लिया और उसका हमें श्रेय मिल गया।
जी। जी। जी।
लेकिन कहीं ना कहीं हमें तो इस बात की खुशी है कि उसके प्राणों के बच गए, शायद कोई न देख पाता तो एक बड़ी दुर्घटना हो जाती।
जी। जी। पर आपने तमाम चीजों को अलग करते हुए यहाँ पर गड्ढे में उतर कर, गड्ढे में लेट कर उस बच्चे की जान बचाई थी, निश्चित काबिल तारीफ है और इसके लिए आपको सम्मान भी किया गया था निश्चित रूप से राजीव जी, इसलिए जनता का नेता आपको कहा जाता है।
जी जी।
फिर, फिर चुनाव होने वाला है, फिर चुनाव होने वाला है और क्या इस बार चुनाव में क्या महत्वपूर्ण चीजों को लेकर जाएंगे, क्या रणनीति है, क्योंकि क्या कई आपने ऐतिहासिक काम वहां पर किए हैं।
हाँ देखिए ऐसा है, हाँ हम जी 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 जी। देखिए ऐसा है कि भाई साहब कि जो मैंने जो पिछला वो कार्यकाल किया है उसमें आपको भी मालूम है, पूरे हिंदुस्तान क्या पूरे विश्व को मालूम है, कोरोना की त्रासदी रही थी।
जी। जी।
दो ढाई वर्ष का काल हर एक ने उस समय सिर्फ जीवन को, लोगों के जीवन को बचाने के लिए, लोगों को बचाने में लगाया है।
जी। जी। जी।
वहां पर हमारी प्राथमिकता नगर को किसी तरीके से सुरक्षित बचाने की थी और कहीं ना कहीं हमें इस बात की खुशी है कि इतने सब कुछ कम संसाधनों के होते हुए भी जो कुछ भी हम यहाँ पे अपना कर पाए हैं, वो हमारे नगर में ऐसी बड़ी मतलब ये तो रहा कि एक एक दिन में बीस बीस घटनाएं, दुर्घटनाएं हमें सुनने में आई और वो काल हम भूल जाना चाहते हैं, हम नहीं याद रखना चाहते।
हम्म। जी। जी। जी।
तो वो जो ज़रूर गुजरा है, लेकिन उसके बावजूद दो ढाई वर्ष के अंदर हमने जो हमारे जो सड़कें टूटी थी उनको बिछाना था, नाले थे आ, हम आपको गिनती क्या गिनाए, हम एक दिन अभी कुछ ही दिन पहले हम जेल रह गए थे कि सौ डेढ़ सौ सड़कें वो जो कि एक छोटे से नगर में लगभग डेढ़ सौ सड़कों पे हम इस टारगेट पे पहुँचे हैं।
जी। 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 जी।
तीस नाले जो थे पानी के निकासी की, जो कोई एक जैसे प्रोफेसर कॉलोनी का, प्रोफेसर कॉलोनी में पानी निकलना मुश्किल था, वहाँ के लोग ये कहते थे, बोले हम क्या ज़िंदगी भर के तालाब में ही रहेंगे?
जी। जी। जी।
नहीं, हमने कि हम प्रयास करते हैं, उनको बचाने की कोशिश किया है।
जी। जी।
उसके साथ साथ अन्य नगरों में, बड़े नगरों में जाते थे, वहाँ पर वाटर कूलर लगे थे, स्ट्रीट लाइटें दिखाई देती थी, बहुत सारी लगाती थी।
जी। जी।
एक चीज और हम आपको बताएँ, हमने जैसे ही कार्यकाल संभाला, एक टारगेट किया था कि छह महीने के अंदर हमारे पूरे नगर की कोई भी गली अंधेरी नहीं होनी चाहिए।
जी। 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 बिल्कुल।
उसमें कहीं ना कहीं सफा मतलब हमारे नगर के कर्मचारियों ने और हमारे नगर पालिका कर्मचारियों ने और लोगों ने सहयोग भी किया कि हमारे नगर में आज की तारीख में हम किसी भी गली में जाएँ तो हमारी गली कोई अंधेरी नहीं है।
जी।
इसके साथ साथ लाइट चली जाती थी, तो सोलर लाइट लगवाने के प्रयास किया।
जी। जी।
तो जो जो जैसे आगे बढ़ती जा रही है, सुविधाएँ बढ़ती जा रही है, वैसे प्रयास किया है।
जी।
तो अभी तक जो हमने किया है वो सिर्फ जो मूलभूत जरूरतें थी, आवश्यकताएँ थी, उनको पूरा करने का प्रयास किया है।
जी।
कुछ शौचालय बनाए हैं, आ, क्या कहते हैं, ये घरों से कूड़ा उठाने का वो किया है, व्यवस्था की।
जी। जी। जी।
हालाँकि इसमें कहीं ना कहीं ये विजन या प्रेरणा हमें कहीं ना कहीं पार्टी से भी मिल रही थी।
जी। जी। जी।
आपने देखा होगा पूरे हिंदुस्तान में इसके लिए प्रयास किए गए हैं और उसी का नतीजा भी है कि आज की तारीख में लोग कहते हैं कि जो अन्य किसी दल ने आज तक नहीं सोचा, वो भारतीय जनता पार्टी ने उन छोटी छोटी चीजों को सोच करके लोगों के दिल में जगह बनाई है।
जी। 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 जी।
उसी की वजह से आज हम वो चीज कर पाए हैं। लेकिन अब आगे की बात जो है, अब आगे की बात है, अब आगे के वर्क जो है वो हमारा वो रह गया है कि जिसमें हमें अपने नगर को सजाना है।
राजीव जी। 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 जी।
जैसे एक छोटी सी हम वो कहते हैं को उदाहरण देते हैं कि आज की तारीख में अपने नगर को, नगर के लोगों को एक जैसे किसी व्यक्ति को लिबास पहनाया जाता है, कुर्ता और क्या कहते हैं पैजामा, इस तरीके का हमने जो जरूरत वाली चीजें वो पहना पाई हैं।
जी। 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 जी।
अब इसके ऊपर सदरी पहनाना है, उसके ऊपर से और कुछ अपने कुछ कलगी लगानी है और कुछ मुकुट लगाना है या गमछा डालना है, तो सजाने का काम बकाया रह गया है, वो भी करेंगे।
जी। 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 जी।
और ये तो हम आपको बता दें, हम संकल्पबद्ध हैं, आज चुनाव में हैं और लोगों के बीच में हम उतर भी रहे हैं, लोग हमें सब सराहते भी हैं, लोग कहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये भी हम कहते हैं कि कुछ बहुत सारे काम है, लोगों की अपेक्षाएँ भी रही होंगी, कुछ अपेक्षाओं पर ना पूरा हो पाएँगे।
जी। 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 जी जी।
कोशिश करेंगे कि पिछली सबको जो भी छूट रहेगी उनको सबको पूरा करते हुए आगे बढ़े।
आपने कहा कि ढाई साल के लगभग समय कोरोना के चलते थोड़ा डिस्टर्ब रहा, उसमें काम नहीं हो पाया।
जी।
ज़ाहिर सी बात है, केवल ये छिबरामऊ की बात नहीं है, पूरे देश की बात है।
हम्म।
पर यहाँ पर राजीव जी एक बात ज़रूर मैं पूछूँगा कि अगर जनता आपको दोबारा मौका देती है, जैसा कि आपने बताया, तो एक ऐसा ऐतिहासिक कार्य बताइए जो अब तक छिबरामऊ Nagar Palika के इतिहास में जब से नगर पालिका बनी है नहीं किया हो, और उसको आप करेंगे और जनता के बीच आप बोल कराएंगे।
जी जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
जी।
देखिए, एक तो हम आपको बता दें कि एक बहुत पहले हमारे बुजुर्ग थे डॉक्टर जगदीश्वर दयाल अग्निहोत्री जी, जिनको डॉक्टर मन्ना के नाम से भी जाना जाता था।
जी। जी। जी।
वो यहाँ पे पहले चेयरमैन भी रहे, उस समय टाउन एरिया हुआ करती थी, चेयरमैन भी हुए।
जी। जी। जी।
उन्होंने अपने कार्यकाल में उस समय पर एक विजन किया था और सरकार से सहायता लेते हुए यहाँ पे सीवर लाइन डलवाने का पूरे नगर में प्रयास किया था।
जी।
किसी कारणवश वो अधूरी रह गई।
जी।
तो एक तो हम ये चाहते हैं कि जो नगर में आज की तारीख में हर घर में हर घर हर जगह पे टैंक लगाना पड़ रहा है, सीवर टैंक बनाना पड़ रहा है, वो व्यवस्था खत्म होकर के नई सुविधा में जैसे लोग आगे बढ़ रहे हैं उसकी तरफ आगे बढ़े।
जी। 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 जी।
और कहीं न कहीं हमने ऊपर बात भी की थी और सरकार से हमें आश्वासन भी मिला था और हम तो ये जानते हैं कि शायद है कि हम अगर इस बार हमें मौका जैसे ही मिलता है, अगले वर्ष के एक एक साल के अंदर में, एक या डेढ़ साल के अंदर में ही हम योजना को सबसे पहले पूरा करवाएंगे।
जी। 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 राजीव जी।
इसके बाद जी जी
जी। जी बोलिए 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 आप बोलिए।
हाँ, इसके बाद इसके बाद में जो सजाने का काम जैसे अभी हमने आपसे कहा, तो बहुत सारे ऐसे पार्क पड़े हुए हैं जिनमें हमारे छिबरामऊ में बच्चों के लिए कोई भी मनोरंजन के लिए खेलने कूदने के लिए कोई सुविधा नहीं है।
जी। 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 जी।
तो हम ये कोशिश करेंगे, जैसे आवास विकास में ही पांच पार्कों को अभी हमने चुना था, जिनमें एक पार्क को गांधी जी की मूर्ति के रूप में वो वहां से चूंकि स्थानांतरित करी गई थी तो उसको एनएच बन रहा है उसकी वजह से, तो वो एक पार्क को हमने सुंदरीकरण करने का शुरुआत कर दी, वो लगभग कर भी दिया है।
जी। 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 जी।
उसमें थोड़ा सा लाइटें और खिलौने और जो ये चीजें जो बच्चों को खेलने के साधन होते हैं वो हमें लगाने रह गए।
जी। जी। ठीक।
तो ऐसे ही चार और पार्क हैं जिनमें एक एक और हम आपको बताते हैं, बहुत पहले का, करीब 10-15 वर्ष पहले किसी की योजना रही होगी और कहीं रखी थी, एक अंबेडकर जी की, माननीय अंबेडकर जी की मूर्ति लगाने के लिए प्रस्ताव रखा गया था, लेकिन लग नहीं पाई थी, वो आज भी अधूरी रखी हुई है, वो लगी नहीं है।
जी। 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 लगवाएंगे। जी।
तो हम ये चाहेंगे अगले पार्क में उसकी अंबेडकर पार्क के नाम से वो बनाया जाए।
जी। जी।
इसी तरीके से एक और पीछे एक शायद मीडिया में आपने देखा भी होगा कि हमारे शाक्य समाज की तरफ से, हमारे क्षत्रिय समाज की तरफ से आपस में विवाद और लड़ाई हुआ था और ये मांग रख रहे थे कि क्षत्रिय समाज कह रहा था हमारे महाराणा प्रताप जी की मूर्ति लगनी चाहिए और महात्मा बुद्ध जी की मूर्ति जो है शाक्य समाज कह रहा था।
जी। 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 जी बिल्कुल। जी।
तो हमारा कहना था कि दोनों लोगों की मूर्ति लगनी चाहिए, तो बजाय चौराहे या उसके लिए जो कह रहे थे वहां पर ऐसा जगह भी नहीं है, उसकी जगह पे दो पार्कों में हम माता भगवान बुद्ध जी की मूर्ति और एक में महाराणा प्रताप जी की मूर्ति लगाएंगे।
जी। ठीक है। जी। जी।
तो इस तरीके से पांच पार्कों को हम सबसे पहले ये सुंदरीकरण में ले जाएंगे।
जी।
और इसके अलावा जो पानी की जो निकास की जो व्यवस्था है, जो थोड़ी सी अधूरी रह गई है आगे की, उसको हम पूरा करने का प्रयास करेंगे।
जी। जी। राजीव जी, मीडिया सशक्त माध्यम में अपनी बात कहने का, prime TV के माध्यम से छिबरामऊ की जनता को क्या कहना चाहेंगे कि वो आपको दोबारा मौका दे और दोबारा आपको काम करने के लिए जो एक समर्थन वो आपको मिले?
मैं तो जनता से यही अनुरोध करूंगा, निवेदन करूंगा और एक पिछली कोई भी जो गलतियां हुई उन पर क्षमा मांगते हुए जो उनके हिसाब से पूरी ना हो पाई हो, कोशिश करूंगा कि उनकी अपेक्षा पे खरा उतरूं और जो पिछले जो बचे हुए काम हैं या आगे जो समझ अपने नगर को आगे बढ़ा सकते हैं उनके लिए काम करने का प्रयास करूंगा।
जी। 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 जी।
वो बात दूसरी है कि जो कोरोना काल जो निकला है उसकी वजह से हमें थोड़ा सा वो समय नहीं मिला या हम उतनी पूरी अपेक्षा नहीं पूरी कर पाए, लेकिन इस बार मैं ये जानता हूं और ये कोशिश भी करूंगा कि हर तरीके से, हर जिस तरीके से हो सकता है उनकी अपेक्षाओं पर खरा उतरूं और उनकी कसौटी पे खरा उतर सकूं, ये प्रयास करूंगा।
जी। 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 ठीक है, आपका इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ छिबरामऊ नगर पालिका परिषद के अध्यक्ष राजीव दुबे का कहना है जो काम हमने किया है, जो बेहतर किया है, जो विकास किया है, उसी की तर्ज पर, उसी के आधार पर हम अगला चुनाव भी लड़ने वाले हैं।
शुक्रिया, धन्यवाद।
जनता ने देखा है कि हमने निर्विरोध रूप से सभी धर्मों के लिए, सभी वर्ग के लिए काम किया है और हमको जनता इस बार भी दोबारा मौका देगी और तमाम ऐतिहासिक काम जो अब तक छिबरामऊ नगर पालिका परिषद के इतिहास में नहीं हुए हैं, इस बार राजीव दुबे करेंगे। खैर, जनता जनार्दन इस बार मौका किसको देती है, किसको कुर्सी पर बैठालती है, ये वक्त बताएगा। पर एक बात तो साफ है कि राजीव दुबे ने जो काम किए हैं उसके आधार पर जनता अगर चुनती है तो हो सकता है छिबरामऊ नगर पालिका परिषद में तमाम वो ऐतिहासिक काम हो पाए जिसके लिए जनता अभी भी इंतजार कर रही है। तो नगर, Nagar Sangram इतना ही। अगली बार फिर किसी नए व्यक्ति, नए प्रत्याशी और नए नेता के साथ हुई मुलाकात। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।